हेलो जय हिंद स्टूडेंट, फाइनली आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। और फ्रेंड्स, आप लोगों का इंतज़ार जो है यहाँ पर फाइनली ख़त्म हो चुका है, क्यों क्योंकि आप लोगों का यहाँ पर जो आईटीआई कैट का ऑनलाइन काउंसलिंग है उसका फाइनली यहाँ पर लिंक एक्टिव कर दिया है। और मेरे बताए हुए समय से ही आप लोगों का यहाँ पर निर्धारित हुआ है, जैसा कि आप लोगों ने वीडियो को देखा भी है और आप लोगों को भी मालूम हो चुका है कि यहाँ पर सौ परसेंट सही जानकारी आपको बताई जाती है। तो आइए वीडियो कंटिन्यू स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर देखिए, फाइनली आप लोगों को किसी एक ब्राउजर में आना है और यहाँ पर आप लोगों को सर्च करना है B C E C E board dot Bihar dot G O V dot in. जैसे ही सर्च करते हैं आप लोग फाइनली इस पेज पर आ जाएंगे और यहाँ पर देखिए फाइनली आपका लिंक एक्टिव कर दिया है। ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म में आएंगे और फर्स्ट नंबर पर ही देखिए यहाँ पर online counselling portal of ITI CAT. जैसे ही इस पर क्लिक करते हैं तो फाइनली आपके सामने यहाँ पर एक नया पेज ओपन हो जाएगा और नीचे आएंगे तो यहाँ पर देखिए फाइनली यहाँ पर कैंडिडेट एक्टिविटी बोर्ड में आप लोगों को यहाँ पर दिया गया है online registration and choice filling for Bihar ITI counselling 2024। Simply इस पर आपको क्या करना है, क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करते हैं यहाँ पर देखिए आप लोगों का bihar ITI counselling 2024 का यहाँ पर एक्टिव हो चुका है। और यहाँ पर देखिए यूजर आईडी और पासवर्ड आप लोगों को यहाँ पर बनाना है पहले। और यहाँ पर देखिए कैप्चा कोड दिया गया है और यहाँ पर आपको सिक्योरिटी पिन में सबमिट कर देना है। जैसे ही सबमिट करेंगे तो आप लोग यहाँ पर साइन इन कर देंगे तो आपका प्रोफाइल यहाँ पर ओपन हो जाएगा। और यहाँ पर आप लोगों को बता दूं कि जो भी स्टूडेंट यहाँ पर पहले अपना काउंसलिंग करेंगे तो पहले आप लोगों को रजिस्ट्रेशन करना है, ठीक है। यहाँ पर देखिए रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन दिया गया है तो आप लोगों को सिंपली इसी पर क्लिक करना है। इसके बाद आप लोगों को पहले जो यूजर आईडी है और पासवर्ड पहले यह आप लोगों को बनाना है, ठीक है। इसके बाद ही आप लोग अपना काउंसलिंग कर पाएंगे। तो सिंपली न्यू रजिस्ट्रेशन पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करते हैं तो आप लोगों के सामने इंस्ट्रक्शंस आ जाएंगे। इसको आप लोग चाहते हैं तो पढ़ लीजिएगा, वैसे कोई मतलब नहीं है पढ़ के, बस I agree कर दीजिएगा, ठीक है। क्योंकि I agree करेंगे तभी आप लोग यहाँ पर डिटेल्स शो होगा। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, आप लोगों को पर्सनल डिटेल्स आपको डालना है। यहाँ पर जो आप लोग का यहाँ पर एडमिट कार्ड है उस पर आप लोगों का रोल नंबर दिया गया है, तो रोल नंबर यहाँ पर आपको फिल करना है। इसके बाद आपका नाम क्या है, आपके एडमिट कार्ड पर एकदम सही नाम यहाँ पर जो दिया गया है वही आपको फिल करना है। इसके बाद आपका डेट ऑफ बर्थ क्या है, डे मंथ ईयर आपको इसमें फिल करना है। इसके बाद यहाँ पर देखिए जो कैप्चा कोड दिखाई दे रहा है तो फाइनली आपको इसमें सबमिट कर देना है। इसके बाद जैसे जैसे ही सबमिट करते हैं तो आप लोगों के सामने एक नया पेज ओपन हो, होगा। उसमें आप लोगों को ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर आप लोगों को फिल करना है। जैसे ही मोबाइल नंबर वहाँ पर फिल करते हैं तो आप लोगों के सामने यहाँ पर एक ओटीपी आएगा आपके ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर पे, और साथ में यूज़र आईडी आपको क्या बनाना है वो आप लोग देखिए। जैसे आपका नाम यहाँ पर है, जैसे मान लीजिए यहाँ पर के है तो यहाँ पर आप लोग एट the rate लगाइए, इसके बाद वन टू थ्री कर दीजिएगा, या फिर आप लोग का जो डेट ऑफ बर्थ हो, जैसे मान लीजिए 2016 है तो आप लोग 2016 ऐसे लिख सकते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार आप लोग यूज़र आईडी बनाएंगे और पासवर्ड जो है आप लोग यहाँ पर जब ये डिटेल सबमिट करेंगे तो इसके बाद आप लोगों का पासवर्ड का ऑप्शन भी आ जाएगा। तो आप लोगों का पासवर्ड पहले आप लोगों का एक पासवर्ड बनाएंगे आप लोग ने, इसके बाद कंफर्म पासवर्ड को फिल करेंगे। जैसे ही कैप्चा कोड यहाँ पर फिल करेंगे तो आप लोगों का जो यहाँ पर रजिस्ट्रेशन है वो कंप्लीट हो जाएगा। इसके बाद आप लोग पुनः फिर इस पेज पर आएंगे, इसके बाद आप लोग यहाँ पर अपना लॉगिन कर लेंगे, ठीक है, यहाँ से। फिर इसके बाद यूज़र आईडी और पासवर्ड डाल के आपको लॉगिन हो जाना है। जैसे ही लॉगिन होते हैं वहाँ पर आप लोगों का ट्रेड लिस्ट आपका खुलकर आ जाएगा और जैसे ही आप लोगों का ट्रेड लिस्ट खुलकर आएगा तो आप लोग वहाँ से अपना ट्रेड चॉइस कर लीजिएगा। और यहाँ पर लगभग आप लोग 15 से 20 ट्रेड आप लोग जरूर चॉइस करिएगा, क्योंकि आपका एक ट्रेड में नहीं होगा तो आपका दूसरे ट्रेड में आप लोग का एडमिशन अवश्य हो जाएगा। और यहाँ पर सबसे पहले आप लोग अपने डिस्ट्रिक्ट डिस्ट्रिक्ट का आईटीआई यहाँ पर सिलेक्ट कीजिएगा, ठीक है, क्योंकि आप लोगों के अपने डिस्ट्रिक्ट में पचहत्तर परसेंट का यहाँ पर आरक्षण आपको मिलता है और अदर डिस्ट्रिक्ट में आपको 25 परसेंट का आरक्षण मिलेगा, ठीक है। तो इसलिए आप लोग अपने I district का आईटीआई चॉइस करेंगे तो आपका जल्दी एडमिशन हो जाएगा। तो आप लोगों के लिए खुशखबरी है, आप लोगों का लिंक एक्टिव कर दिया है और आप लोगों का छः दिन लगभग आप लोगों का 28 जुलाई को लास्ट डेट है, तो आप लोग 28 जुलाई से पहले पहले आप सभी स्टूडेंट अपना काउंसलिंग जो है वो कर लीजिएगा, क्योंकि आप लोगों को एक ही बार मौका मिला है काउंसलिंग का, ठीक है। तो सभी स्टूडेंट अपना जो है काउंसलिंग करेंगे, तो आप सभी स्टूडेंट अपना काउंसलिंग जरूर करवाइएगा। और अगर आप लोग कोई भी डाउट्स, कोई भी कंफ्यूजन है तो आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स मुझसे पूछ सकते हैं, मैं आप लोगों का सोल्यूशन जरूर बताऊंगा। अगर आप लोग किसी एक कैंडिडेट का यहाँ पर काउंसलिंग कराना है तो आप लोग यहाँ पर मुझे बताइए, मैं आप लोगों का काउंसलिंग एकदम करके आपको बताऊंगा। तो आगे जैसे ही कोई अपडेट्स आती है तो आप लोगों को बताई जाएगी। धन्यवाद।